नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल कॉमर्स ज्ञान में। आज हम salary income का थर्ड लेक्चर शुरू करने वाले हैं और ओवरऑल हमारा नाइन्थ लेक्चर शुरू होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का Lecture salary income पे, जिसमें आज हम अलाउंस के बारे में पढ़ेंगे। अलाउंस जैसा कि हमने डिस्कस किया था, salary income कैलकुलेट करने का एक पार्ट है। अलाउंस चार पार्ट में डिवाइडेड है, fully taxable, fully exempt, partly taxable and exempt up to office expenditure. Fully taxable का अंदर क्या है कि अगर आपने उनका नाम पढ़ा, आपको उसका नाम पेपर में दिखा, आपको उस अलाउंस को पूरा का पूरा टैक्सेबल कर देना है। वहीं अगर आपको एग्जेम्प्ट अलाउंस में से किसी का नाम दिखा तो आपको उसे कंप्लीट एग्जेम्प्ट कर देना है, उसे आपको salary income में इंक्लूड बिल्कुल भी नहीं करना है। वहीं अगर आपको पार्टली टैक्सेबल करा तो उसके प्रोविजंस के अकॉर्डिंग आपको उसे टैक्सेबल करना है। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट आता है अलाउंस का, वो आता है पार्टली टैक्सेबल। वहीं अगर exempt up to office expenditure है तो यहाँ पे अगर कहीं पर भी ऑफिस एक्सपेंडिचर दिया हुआ है तो आपको उस एक्सटेंड तक उसे एग्जेम्प्ट रखना है, उसके आगे उसे आपको टैक्सेबल कर देना है। अगर आपको ऑफिस एक्सपेंडिचर नहीं दिए हुए हैं तो आपको उसे पूरा का पूरा एग्जेम्प्ट कर मान के चलना है और उसका नोट नीचे लिख देना है कि हमने ये एज्यूम किया है कि जो एम्प्लॉय है उसने अपना सारा पैसा यहाँ खर्च कर दिया होगा। तो चलिए आगे हम डिस्कस करते हैं वन बाय वन इन चारों अलाउंस के बारे में। इनमें कई सारे अलाउंस और आगे आएंगे। तो चार फुल्ली एग्जेम्प्ट अलाउंस, सॉरी ये शायद आगे आ गया थोड़ा, फुल्ली एग्जेम्प्ट ना पहले, ठीक है। फुल्ली एग्जेम्प्ट अलाउंस कौन कौन से होते हैं? कोई भी अलाउंस जो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के जज को दिया जा रहा है वो एग्जेम्प्ट है। अगर कोई यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के एम्प्लॉय को कोई अलाउंस पे किया जा रहा है वो एग्जेम्प्ट है। यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का कोई एम्प्लॉय है और अगर उसको कोई अलाउंस पे किया जा रहा है वो एग्जेम्प्ट है। कंपनसेटरी अलाउंस अगर किसी जज को दिया जा रहा है वो एग्जेम्प्ट है। Sumptuary allowance granted to high court और सुप्रीम कोर्ट जजेज वो एग्जेम्प्ट है। इसके अलावा अगर कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो बाहर काम कर रहा है इंडिया के और उसे गवर्नमेंट कोई अलाउंस देती है वो एग्जेम्प्ट है। आगे चलते हैं। फुल्ली टैक्सेबल, जिसका आपको नाम सुनते ही टैक्सेबल कर देना है। ये लिस्ट कोई कंप्लीट लिस्ट नहीं है, इसके आगे कई सारे अलाउंस हैं जिसको मैंने अदर अलाउंसेज के अंदर जोड़ा हुआ है। तो अगर आपको ऐसा कोई भी अलाउंस मिले जिसका नाम ऊपर दिए हुए नाम नहीं आ रहा है, क्योंकि कई सारे अलाउंस किसी भी नाम से अलाउंस दिया जा सकता है, तो अगर ऐसा है तो आपको उसे देखते ही टैक्सेबल कर देना है। तो कुछ अलाउंस जिसके नाम आपको वैसे इस लिस्ट को आपको याद नहीं करना है, आप अगर तीन याद करते हो तो ये चौथी ऑटोमेटिक कि भाई जो नहीं है, जो इन तीनों में फॉल नहीं कर रहा है वो फोर्थ के अंदर ऑटोमेटिक है और आपको उसे टैक्सेबल कर देना है। जैसे entertainment allowance, city compensatory allowance, dearness allowance, over time allowance, fix medical allowance, interim allowance, servant allowance, project allowance, tiffin lunch dinner allowance, warden allowance, transport allowance और कोई भी एनी अदर अलाउंस। ठीक है, एक बार आप इनको पढ़ सकते हैं। इनमें से कोई भी अगर आपको सीधा आ जाता है आपको उसे टैक्सेबल करना है। ठीक है, salary income पे या हाउस प्रॉपर्टी इनकम एक पार्ट बन के आता है। इन दोनों में से आपको और मतलब ऑप्शंस में एक क्वेश्चन दिया जा सकता है और ये दोनों क्वेश्चन आपके ट्वेंटी मार्क्स को कंटेन करते हैं। हाउस प्रॉपर्टी हम पढ़ चुके हैं, अभी हम सैलरी देख रहे हैं। दोनों ही टॉपिक बहुत ईजी है। आगे के टॉपिक जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो भी काफ़ी ईजी होंगे, लेकिन अगर इन दोनों को कंपेयर करें तो ये बहुत ईजी टॉपिक्स है। तो आप बस क्लासेस रेगुलर देखते जाइए वन बाय वन, और साथ ही साथ आप जो भी बुक रेफर कर रहे हैं उसमें से क्वेश्चंस करते जाइए। मैं सारे क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड नहीं करवा पा रहा हूँ, मैं केवल जो प्रैक्टिस सेशन है उन्हीं के कुछ क्वेश्चंस मैं आपको करवा रहा हूँ, तो इसीलिए आपको सारे क्वेश्चंस खुद से करने हैं। आगे अगर हम देखते हैं तो exempt up to office expenditure. Office expenditure का मतलब क्या है कि जैसे इन अलाउंस में अगर आपको कोई दिया जा रहा है, अगर आपने उस पूरे पैसे को खर्च कर दिया तो ये टैक्सेबल नहीं होंगे। जैसे ट्रेवलिंग अलाउंस, अब आपको ट्रेवलिंग अलाउंस दिया गया और आपने उस पूरे अलाउंस का एक्सपेंड कर दिया गया तो इस पर आपको टैक्स नहीं देना है। Daily allowance, conveyance allowance, helper allowance, research allowance और यूनिफॉर्म अलाउंस, ये छह अलाउंस है। इसकी लिस्ट आपको याद करनी है और ये हमेशा मान के चलिए कि सैलरी के अंदर आपको याद करना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा। आगे भी आपको कई सारी चीज़ें याद करनी रहेगी, तो इसीलिए याद करना आपको बहुत ज़रूरी है। ट्रेवलिंग अलाउंस क्या होता है कि जब आप कहीं बाहर भेजा जाता है एम्प्लॉय को तो उसे ट्रेवलिंग अलाउंस दिया जाता है कि जैसे मान लीजिए एम्प्लॉय काम कर रहा है कानपुर में और उसे किसी काम के सिलसिले से दिल्ली भेजा जा रहा है, तो उसके लिए उसे ट्रेवलिंग अलाउंस दिया जाएगा और वो जो अलाउंस है वो अलाउंस फुल्ली एग्जाम्प्ट है, मतलब जब तक एग्जाम्प्ट है जब तक अगर उसने पैसा खर्च कर दिया। अगर वो पैसा खर्च नहीं करता है तो उसे जितना पैसा उसने खर्च नहीं किया है वो टैक्सेबल हो जाएगा। डेली अलाउंस क्या होता है, जब वो ट्रेवलिंग कर रहा है तो उसे डेली खर्चों के लिए कुछ अलाउंस दिया जाता है, ये डेली अलाउंस हो गया। कन्वेंस अलाउंस, घर से ऑफिस आने के लिए और ऑफिस से घर जाने के लिए जो अलाउंस दिया जा रहा है वो कन्वेंस अलाउंस है।
हेल्पर अलाउंस आपको ऑफिस में आ, मदद के लिए, हेल्प के लिए हेल्पर अलाउंस दिया जा रहा है कि जैसे मान लीजिए कि आपने बॉस से रिक्वेस्ट की कि सर मेरा काम ज़्यादा है, मुझे एक हेल्पर की ज़रूरत है। बॉस ने कहा कि अभी हम किसी को रिक्रूट नहीं कर रहे हैं एक दो महीने के लिए, तो आप खुद से काम चलाइए, तो उसके बदले में हम आपको कुछ अलाउंस दे रहे हैं ताकि आप अगर अपने हिसाब से आप कोई हेल्पर अगर अरेंज कर सके तो आप उस हिसाब से करें, तो वहाँ हेल्पर अलाउंस आता है। रिसर्च अलाउंस, अगर जो रिसर्च पर्सन है, रिसर्चर्स है, उनको अलाउंस दिया जाता है। यूनिफॉर्म अलाउंस आप सब जानते हैं यूनिफॉर्म के लिए। आगे देखते हैं पार्टली। पार्टली में दो अलाउंस है। एच आर ए आपको थोड़ा सा कैलकुलेटिव है इसलिए मैंने इसको अलग लिखा है, और बाकी अदर अलाउंस। अदर अलाउंस में एक स्पेसिफाइड लिमिट है कि इस अलाउंस तक आपको एग्जेम्प्ट है और अगर इससे ज़्यादा दिया जा रहा है तो वो अमाउंट डिडक्ट करिए और बाकी का अमाउंट टैक्सेबल है। तो इस तरीके से ये पार्टली है। तो अगर हम वन बाय वन देखते हैं एच आर ए, तो एच आर ए के अंदर जो एक्चुअली रिसीव अमाउंट है पहला वो ले लेंगे, then after rent paid और माइनस टेन परसेंट सैलरी वो ले लेंगे, और फोर्टी परसेंट ऑफ सैलरी या fifty percent in metro city. Metro city चार है, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता एंड चेन्नई। इन चारों में से अगर वो कहीं पर भी एकोमोडेट कर रहा है, वहाँ पर अगर वो रह रहा है, उसका एम्प्लॉयमेंट अगर वहाँ है, तो हम फिफ्टी परसेंट ऑफ सैलरी लेंगे। इसमें एक क्वेश्चन ले लेते हैं ताकि आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग हो जाए। क्वेश्चन है मिस्टर टी, जो कि मान लीजिए नागपुर में एकोमोडेट है, नागपुर में उसका एम्प्लॉयमेंट है और उसकी बेसिक सैलरी है five thousand per month, then D A two thousand per month, commission है one thousand per month, H R A है वन थाउजेंड पर मंथ जो उसे रिसीव हो रहा है, और अदर अलाउंस जो है उसको वो one thousand per month receive हो रहा है। तो हमेशा बेसिक सैलरी और डी ए ही इसके अंदर रहेंगे, सैलरी का पार्ट बनेंगे, बाकी अदर को आपको इंक्लूड नहीं करना है। जो सैलरी लिखी है fifty percent of salary and ten percent of salary. उसके अलावा उसने जो रेंट पे किया है वहाँ पे वो है टू थाउजेंड पर मंथ, जो उसने रेंट पे किया है। अब आपको एच आर ए निकालना है, तो एच आर ए जो उसको एक्चुअली रिसीव हुआ है वो है one thousand per month, rent paid उसने किया है टू थाउजेंड, बेसिक से जो सैलरी हो जाएगी वो है five five thousand and two thousand is seven thousand का टेन परसेंट is seven hundred, जो निकल के आएगा वन फोर डबल जीरो, और फोर्टी परसेंट ऑफ सैलरी तो this is सात सौ अट्ठाईस, ट्वेंटी एट हंड्रेड। सबसे lower H R H R A जो एक्चुअली रिसीव हुआ यानी कि वन थाउजेंड पर मंथ। देखिए कई बार ये भी कम आ जाता है, जैसे मान लीजिए अगर उसने रेंट ही वन थाउजेंड ही पे किया होता या one thousand minus seven hundred three hundred ही आता, तो इस केस में थ्री हंड्रेड लोअर हो जाता। तो यहाँ तो वैसे एक्चुअली पूरा का पूरा एच आर ए एग्जाम्प्ट हो गया, लेकिन जब इस इस सिचुएशन में थ्री हंड्रेड ही एग्जाम्प्ट होता है यानी कि सेवन हंड्रेड पर मंथ आपका टैक्सेबल हो जाता। मल्टीप्लाई बाई ट्वेल्व मंथ करके आप इसे एनुअल जब आप स्टेटमेंट बनाते हैं तो आप उसमें एच आर ए के नाम से पूरा का पूरा जो seven hundred multiply by twelve तो कितना आएगा ये वास्तव चौरासी एट्टी एट्टी फोर हंड्रेड, तो ये आप पूरा का पूरा ले जाते हैं, ठीक है। अदर अलाउंस के अंदर आपको लिमिट याद करनी है, इन लिमिट्स को आप याद करते जाइए और आपको ये अलाउंस याद रहेंगे। जैसे ट्रिबल एरिया अलाउंस, ये मेजरली जो सेना में होते हैं उनको मिलता है जब आप ट्रिबल एरिया में कहीं जाते हैं, टू हंड्रेड पर मंथ, ठीक है। इन अलाउंस में आपको ज़्यादा डिटेल में जाना नहीं है कि क्या होते हैं कैसे होते हैं। अगर आपको फिर भी सर्च करना है गूगल है, सर्च करिए, आपको पता चलता रहेगा, ठीक है। Allowance to employee working in transport system, यानी कि जैसे ट्रक वाले जो होते हैं, ट्रक वगैरह में जो काम करते हैं, उनमें सेवेंटी परसेंट या टेन थाउजेंड पर मंथ उनको अलाउंस मिलता है, वो एग्जाम्प्ट रहता है। Hundred per month per child, maximum two child में मिलता है चाइल्ड एजुकेशन अलाउंस, और हॉस्टल अलाउंस भी टू चाइल्ड में ही मैक्सिमम मिलता है। अगर आपके थ्री चाइल्ड है आप कोई भी दो चाइल्ड पे ले सकते हैं। फील्ड एरिया अलाउंस छब्बीस सौ per month, counter insurgency thirty nine hundred per month, transport allowance, ठीक है, ओनली डीफ एंड डम, ठीक है। तो इन्हीं को ही ये बेनिफिट है। अदर्स को आपने देखा ही होगा टैक्सेबल था, फुल्ली टैक्सेबल में गए थे, तो thirty two hundred per month. Underground allowance eight hundred per month जो माइंस वगैरह में काम करते हैं। High altitude nine hundred to fifteen thousand sorry nine thousand to fifteen thousand per feet अगर आप काम कर रहे हैं तो one थाउजेंड सिक्सटी पर मंथ आपको एग्जाम्प्ट है, और उसके अलावा आपको sixteen hundred per month exempt है। हाईली एक्टिव एरिया अलाउंस में forty two hundred per month exempt है, और आइसलैंड ड्यूटी यानी कि अंडमान निकोबार इन तरीके इन जगहों पर अगर आप ड्यूटी कर रहे हैं तो thirty two five thirty two hundred fifty per month आपका एग्जाम्प्ट है। तो यहाँ हमारा अलाउंस का होता है ख़त्म। अब हम देखते हैं अगला नेक्स्ट टॉपिक जो है परक्विजिट्स। परक्विजिट्स को थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है पढ़ने के लिए। Taxable in cases of all employee, यानी कि कोई भी एम्प्लॉय हो हमें इससे फर्क नहीं पड़ता, परक्विजिट्स आएंगे हम उन्हें दे देंगे। एग्जाम्प्ट एग्जाम्प्ट परक्विजिट्स और taxable in case of specified employee, केवल स्पेसिफाइड एम्प्लॉय के केस में ही। आज हम केवल एक ही परक्विजिट्स को देख रहे हैं और वो है रेंट फ्री अकोमोडेशन, जो कि ऑल एम्प्लॉय के केसेस में टैक्सेबल है। आपको इनके नाम याद नहीं करने हैं, इनके अंदर के जो कंटेंट है वो आपको याद करना है, ठीक है।
तो ऑल एम्प्लॉय के केसेस में वैसे ये नाम है, आप इनको एक बार पढ़ सकते हैं। देखिए अगर किसी को नोट्स लिखने हैं तो यही अल्टीमेट नोट्स है, आप चाहे तो इनका स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं, वीडियो को पॉज करिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, खत्म। अगर आप किसी कॉपी में लिखना चाहते हैं इन्हीं को वन बाय वन आप नोट कर सकते हैं, जैसे ए नंबर बी सी इस तरीके से आप इसको हेडिंग दिया और यहाँ पे फिर ए बी सी इस तरीके से आप लिख सकते हैं। बाकी के नोट्स भी आप इसी तरीके से कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। बाकी अगर आप स्क्रीनशॉट लेके रखना चाहें स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। मैं कहूँगा अगर आप वो करते हैं, लिखते हैं तो वो ज़्यादा बेटर है, ठीक है। तो अब हम आज रेंट फ्री अकोमोडेशन के ऊपर आके देख लेते हैं, इसकी प्रोविजन देख लेते हैं। Rent free accommodation, rent free accommodation में गवर्नमेंट एम्प्लॉय अगर कोई है तो उसका केवल लाइसेंस फीस ही टैक्सेबल है, ठीक है। लाइसेंस फीस दी हुई होती है गवर्नमेंट एम्प्लॉय के केसेस में, वो वहाँ पे दी हुई रहेगी, क्वेश्चन में दी हुई रहेगी, आपको कोई याद करने की जरूरत नहीं है, किसी तरीके की कोई टेबल याद करने की जरूरत नहीं है। तो लाइसेंस फीस को आपको टैक्सेबल करना है, ठीक है। यहाँ कोई आपको किसी तरीके की कैलकुलेशन की जरूरत नहीं है। नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय के केसेस में अगर एम्प्लॉयर का खुद का ही प्रॉपर्टी है, यानी एम्प्लॉय ने अपनी खुद की एक बिल्डिंग बनाई हुई है और उसमें आपको रेंट पे दिया हुआ है, एम्प्लॉय को रेंट पे दिया हुआ है, उस सिचुएशन में आपको पॉपुलेशन देखनी है टू थाउजेंड वन की, एंड then अगर वो पच्चीस लाख से ज़्यादा है तो fifteen percent of salary taxable होगी। पच्चीस लाख से कम है लेकिन दस लाख से ज़्यादा है तो ten percent of salary taxable होगी। और अगर साढ़े अदर केसेस में यानी कि दस लाख से भी कम है या बराबर है तो साढ़े सात लाख साढ़े सात percent of salary is taxable. वहीं अगर वो रेंटेड प्रॉपर्टी है, यानी कि एम्प्लॉय ने रेंट पे लेकर के आपको प्रोवाइड करवाई है, तो जो उसने रेंट पे किया है उस प्रॉपर्टी का और फिफ्टीन परसेंट ऑफ सैलरी जो भी आपका लोअर आएगा वो टैक्सेबल हो जाएगा। यहाँ एग्जाम्प्ट नहीं है। देखो हमेशा यह चीज़ याद रखना, अब तक हमने जो कैलकुलेट की थी उसमें हमने एग्जाम्प्ट अमाउंट को कैलकुलेट किया था, यहाँ हम टैक्सेबल अमाउंट कैलकुलेट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ हमेशा याद रखना, यहाँ पे आपको ये कन्फ्यूजन हो सकता है आगे जाके, तो इसीलिए। आ, उसके बाद में कई बार आर एफ ए के अंदर आपको होटल दिया जाता है, यानी कि जब आप कहीं से ट्रांसफ़र करते हो तो कुछ टाइम के लिए होटल दिया जाता है, तो वो अगर आपको होटल में स्टे करवा रहे हैं तो twenty four percent of salary और actual amount whatever is lower is taxable. वहीं अगर आपको फर्नीचर भी प्रोवाइड करवाया जा रहा है साथों साथ, और वो फर्नीचर अगर एम्प्लॉयर का खुद का है तो ten percent of furniture amount, यानी फर्नीचर की जो कॉस्ट है उसका टेन परसेंट आपको टैक्सेबल होगा। वहीं अगर वो रेंटेड फर्नीचर है तो जो भी रेंट पेड किया गया है थर्ड पार्टी को, वो आपका टैक्सेबल अमाउंट हो जाएगा। तो इस तरीके से आज का हम लेक्चर यहीं ख़त्म करते हैं।
कल हम परक्विजिट्स में बाकी जो परक्विजिट्स बचे हुए हैं उन सबको ख़त्म करके एक सैलरी का कंप्लीट क्वेश्चन देखेंगे और हमारा सैलरी का इस तरीके से चार लेक्चर्स के अंदर हम पूरी कंप्लीट सैलरी को देख लेंगे। जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे आपको खुद से कुछ समझ नहीं आने वाला है, इसलिए प्रैक्टिस आपको कंटिन्यू करनी है, प्रैक्टिस नहीं छोड़नी है। अगर आप कभी भी इस लेक्चर को देख रहे हैं, यानी कि जस्ट लाइक अपने मैंने अपलोड अभी किया है और आप तीन महीने या चार महीने बाद भी अगर ये लेक्चर देख रहे हैं तो आपको एक साथ सारे लेक्चर नहीं देखने हैं, वन बाय वन लेक्चर देखने हैं। एक लेक्चर लिया, उसकी प्रैक्टिस की, उसके बाद सेकेंड लेक्चर स्टार्ट करना है और इसका एक टाइम पीरियड लगा रखना है। जैसे थर्टी लेक्चर्स मैं अपलोड करूँगा लगभग थर्टी के, तो आपको एक आइडिया रखना है कि मुझे फिफ्टी डेज के अंदर ये लेक्चर कंप्लीट करने हैं या सिक्सटी डेज में, अकॉर्डिंग टू your exam. ठीक है, तो इस तरीके से आपको ये कंप्लीट करना है। ठीक है, good day, good bye, thank you very much.